नमस्कार हमारी खास पेशकरश विधायक के रिपोर्ट कार्ड में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आयुशी गुपता विधायक के कामकाश से जनता खुश रहे या नाराज कहां तक पहुची अलबड की रामगर सीट की विकास यात्रा विधायक साफिया जुबेर क कामकाश की कैसी है ग्राउंड रिपोर्ट कितने वादे हुए पूरे कितने रहे अधूरे और कहां तक पहुची विकास की रफ्तार करेंगे हर मुद्दे की पूरी परताल पहले देखिए रिपोर्ट रामगर विधानसभा सीट अलवर जिले में आती है ये विधानसभा सीट जाती और धर्म के आधार पर चुनाव लड़ने के लिए जानी जाती है रामगर विधानसभा शेत्र में बीजेपी जहां कटर हिंदुवादी चेहरे को चुनावी मैदान में उतारती नजर आई है तो वही कॉंग्रेस मुसलिम उमिदवारों को मैदान में उतारती रही है रामगड विधानसभा में हिंदू-मुस्लिम टककर की रूप में वोटों का ध्रूवी करण होता है जिसे यहां कॉंग्रेस और बीजेपी में सीधा मुकाबला होता है अब तक हुए 15 विधानसभा चुनाओं में इस सीट पर 6 बार त्रिकोनिय मुकाबला हुआ है वर्तमान में सीट से कॉंग्रेस की साफिया जुबेर खान विधायक है यह सीट 1951 से 1985 तक कॉंग्रेस के पास रही वहीं पिछले 35 सालों से यह सीट कभी बीजेपी तो कभी कॉंग्रेस के खाते में जाती नजर आई है इस सीट से सबसे जादा जीत का रिकोर्ड कॉंग्रेस के जुबेर खान और बीजेपी के ग्यानदेव आहुजा के नाम है दोनों नेताओं ने इस सीट से 33 बार जीत दर्च की है 1990 में जुबेर खान पहली बार जीते थे इसके बाद वो 1993 और 2003 में भी विधायक चुने गए जबकि ग्यानदेव आहुजा 1998 में पहली बार इस सीट से जीतने में काम्याब रहे इसके बाद ग्यानदेव आहुजा 2008 से 2018 तब लगातार 10 साल तक यहां से विधायक रहे इस चुनाव में सीट पर 270,000 मतदाता है जबकि मुसल्मानों की संख्या सबसे ज़ादा है यहां 80,000 मेव मतदाता है इसके बाद यहां S.S.E. मतदाताओं के भी अच्छीतादाद है जो कि 55,000 है इसके अलावा यहां पुरुशार्थी और राजपूत समुदाय 40,000 है 20,000 वैश्य ब्रामहन और 10,000 गुर्जर मतदाता है इस्थानिय मुद्दों की बात करें तो रामगड विधानसभाशेत्र में विकास का मुद्दा हमेशा गौड रहा है इसके बाद सबसे बड़ा मुद्दा पानी की समस्या है रामगड नगर पालिका के अध्यक्ष और विधायक के बीच आपसी दुश्मनी की वज़े से रामगड का विकास अटका हुआ है जिससे रामगड कजबे में सफाई, बिजली और पानी की समस्या बनी हुई है रामगड विधायक साफिया जुबेर खान की और से विधानसभा शेत्र में एतिहासिक कारे करवाने के दावे किये जा रहे है उन्होंने बताया कि रामगड शेत्र में नगर पालिका बनाई गई है और गोविंद गड को तहसील बनाया गया है सभी ओफिसेस काम ने विकेंदरी करन किया है चाहे वो पंचाय समीति हो चाहे नगर पालिकाय हो चाहे वो तहसीले हो कि जनता को किसी भी काम के लिए अपने घर से जादा दूर नहीं जाना पड़े बहुत प्रॉपर तरीके से डवलपमेंट किया है पूरा रोड का सड़कों का जाल बिच चुका है पूरे इलाके में पानी की बड़ी-बड़ी योजनाई आई है यह तो जो इंफ्रस्ट्रक्टर की बात करेंगे उसके बारे में अदरबाइस हमारी राइस्थान में कॉंग्रस सरकार ने मक्री मंति जी ने जो ओपियस करें तो वो हिस्टोरिकल है इसको पूरे देश में आज की तारीक में लोग याद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सभी स्टेट्स में इसको लागू करना चाहिए इसके लवा ब्रदा पैंशन को जो डबल कर दिया गया है इस देश में जो महंगाई मोती जी ने बढ़ाई उसक चीनिती कर रही है जिसकी वज़ा से रामगण का विकास अटक गया है रामगण विदान सवा से जो विदायक हैं मानने कॉंग्रेस के उन विदायक होने विकास तो कुछ किया ही नहीं जनता के विकास के लिए जनता ने इनको चुनाता है कि विकास कार रहे होंगे लेकिन जनता के नहीं खुद के विकास जरूर किये इनों बरस्टा चार में लिप पर चल रहे हैं यह लोग यह क्या करना चाहते हैं समझे लिजा रहा है कहां ले जाना चाह रहे हैं यह गो कशी कि देखो आप कितनी केस हो रहे हैं और भी आप देखिए साइवर क्राइम कितना बढ़ रहा है राजस्थान में विधानसभा चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो चुका है सभी नेता उल्टी गिंती गिन रहे हैं क्योंकि चुनाव नस्दीक आ रहे हैं ऐसे में पाटियां प्रत्याशियों को लेकर हर समी करण देख रही है ताकि जीत में कोई आशंका न रह जाए न्यूज 18 राजस्थान के लिए अलवर से राजेंद्र प्रसाद शर्मा की रिपोर्ट जी ने जो OPS लागू करी है एतिहासी कार है ये उसके लावा चेरंजी भी स्वास्त भी मा की बात करें तो वो हिस्टॉरिकल है जिसको पूरे देश में आज की तारीक में लोग याद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सभी स्टेट्स में इसको लागू करना चाहिए इसके लाव आज सबोह ब्रधा पंशन को जो डबल कर दिया है इस देश में पर्दावस्ता पेंशन का डबल होना उसको बएगरी बात है जो बहुत रहत मिली ए किसानों को रहत कर रहे होंगे लेकिन जनता के नहीं खुट के विकार जरूर किये इनों बरस्टा चार में लिप रहे आपने देखा खनम्माफिया काफी हो गया है उस त्रीक नीतियां हो गई नीतियों पर चल रहे हैं यह लोग ये क्या करना चाहते हैं समझी नीजारा हैं कहां ले जाना चाह रहे हैं ये गो कशी की तो देखो आप कितनी केस हो रहे हैं और भी आप वह देखिए साइवर प्राइम कितना बढ़ रहा है ढाल हम मौझूद है रामगडविधान साबा चेतर मैं यहां जनता बिशाएक काले है। में आप बताएं जो विकास के दाबी किय ते वह पूरी हुपाय है यह नहीं ईट वीधाय का साफिया जुवेर जी उन्होंने कापी हद तक कोशिस के रिए विकास करने की लेकिन पूरे वादे जो किये थे वह पूर्ण नहीं हो पाए हैं लेकिन अभी जो नई सरगर्मी चल रही है हम अपने चेत्री विदायक के बारे में चुनना पसंद करेंगे कि हमारा जो चेत्री क की तरह भी जाना पसंद करेंगे जी आप बताएं किस तरीके का जो यहां आपस में जो हिंदू-मुस्लमान वाली जो बातें होती रहती हैं क्या उसे उपर उठकर के जनता वोट कर पाएगी या वही मुद्दे जो घिसे पिटे हर साल जो आते हैं चुनावाते हैं तब वो हिंदू-मुसलमान वाला जिन जो है वो बहार आ जाता है बाकी फिर वो विकास के दावे जलते हैं देखो विकास के इस अगर चुनाव को देखा जाना जिस तरीके से साफ या ने जो रामगड़ में काम क्या है जो आने वाले जो पहले विदायक जीते थे तो उन्हीं साफ पकड़ रखता हो राजस्तान की जो टीम है वो यहां लोगों से बात कर रही है जी आप बताएं कि जो विकास के लिए बातें बहुत होती है लेकिन हकिकत में जो जंता को है रामगड़ में सफाई का मुद्धा है पानी का मुद्धा है वह मौन है जर हमारे जो यहां पर र प्रिक्षर नहीं गया गंदगी के धेर लगे पड़े हैं पूर्मधायक नहीं है वर्तमान विधायक है और जो हम तो यह चाहते हैं कि काउं काउं का ही कोई आदमी आए कम काउं की पब्लीक की आम समस्य को सुने आप किस तरीक से देखते हैं यहां हमारे छेत्र अमीद्व हैं वो फिलाल रहेंगे जो मुद्दा है यहां पर सबसे पहली बात तो क्या ही पानी का निकास ही नहीं है जहां देखो नालिया गंदी हुई पड़ी है गलियों में रेखो तो पूटे के ठेर लगे पड़े हैं नगरपाली का प्रनादी लेकिन किसी को काम नहीं करने दिय तो कैसे विकास हो यहां पर आपके यहां कि आपको सरकारी योजनाओं का लाब मिल पाया है आपके महेंगाई रहाथ को सब्सक्राइब कर दो कि देखा लागे इसका कितना असर पड़ता है आपको लिकास सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें इजली पानी और आफसक मुल्भूत सुगिदाएं वह लोगों को नहीं मिल पाती है सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें और नहीं पानी जा रही है और और यह भी रहा है काम और पानी की बाद पानी एक दिन चोड़के एक दिन आता है और वह एक दिन में भी ठिटा का जाता आफन इस से पूर्ट पर्टी है अब पूर्ती है पूर्टी तो करने परदे करने हैं विजी कट होती है वो बार जो लोग जो पहुंच नहीं है उनके वहां काम नहीं हो पाया है आप किस तरी किसे देखते हैं जो विकास है वो कितना यहां पर हो पाया है लेकिन अब जो बोट जिसको देने जो चंबल का पानी है लाएगा उसके लिए बोट है पानी की समस्या है बड़ा मुद्धा है यहां पानी का जो वैसे के वैसे बड़े हुए बड़ा मुद्धा है कि यहां जो नेता है राजनेता वो चेत्रिये को प्रात्मिता देने की बात हो रही है कि ठीया बुद्धार लूद्धा आ कि च्यान पार्तमानुब्धाया को पास नहीं हो रूमगाइड़ जो मुख बजारा हैं यहां यहां पर मौजूद्धारिख घडिक बात करते हैं कि यहां की जनता खुश नहीं है कामगड में विकास कि आप चलोगे तो सारे विकास ऐसे पढ़ें कोई काम की लायक ऐसे मुद्द नहीं है देख लो दंदी गलिये मिलेंगे नाली का पाणी देख लो आप बाहर फैलतावा रोड पे मिलेगा या कोई किसी नेतर संतुष्ट है नहीं आते हैं चले जाते हैं कोई भी हो मैं इस पार्टी की बात नहीं करता पजार में देख लिए आप देखेंगे शाम को देखें मोटर किसरी के ऐन के अलावा नगरपालिका यहां बनाएं गये तो लेकिन नगरपालिका पाली छवी का करेकारी होत नहीं चल काम कहां से होंगे अब बताएं युवा है युवा रोजगार की बात की जाती है जो पेपर लीग का मुद्दा है वो ठाया रहा है किस तरीके से देखते हैं यह सब गौर्वेंट की पॉलिस ही आए गौर्वेंट चाहती नहीं की काम सभी तरीके पे हो इनके अर्दिकारी नेता लोगों मिले हुए लहते हैं मिलने के कारण इनका मुझी ब्लाद और पैसे को से फ्रकारी रहा है। कोई काम है कि इसफ़ान की बाद कि रामगड में क्या मुद्द ऑवि하團 को मुद्द रहा ह। कि ऐधों कि बहुत बड़ी परिशानी यह हमेरें हैं पर यह कभी पंदर दिन ona पर दूसर लगा दिया ना आज तक आज 3-4 साल हो गए नगर पालिका को बने 4-4 साल मजला पार्षत बने हो गए 3-4 साल के अंदर आज तक कोई भी महले में करनी नि लगी कोई लाइट नि लगी जो यहां जाजनिती है उसकी वज़े से लोग बोता है आप जो हैं यहां काम करते हैं किस तरीके से परिवार का जो खर्चाय महगाई है वो चरम पर उसका कितना नुक्सान उठाना करता है यह नहीं बोल पा रहे हैं आप बताए आप युवा है रोजगार का जो मुद्दा है उसको किस तरीके से देखते हैं रोजगार तो जितना प्रेकेंसी उतनी मिलेंगी लेकिन रोजगार यह से नुक्सान है मार्केट हमारा बिल्कु ठाप हो चुका है मार्केट एक तो हमारा रोड आज सब बने गया हाईव वाला पबलिक रामगड पसंद नहीं करसी तलवर पहुंचती है फिर मार्केट में विवस्ता अच्छी नहीं है नाइट में लाइट वाल नहीं होते बिलकुल भी नगर प सब्सक्राइब करते हैं तो उनकी स्कीम है उसको जो उन्होंने मुवाईल में पैसा कर्च करते हैं यहां पर लाइटिंग अच्छी करते सब काम करते आगे और शीच रूमें करते रोज़गार और बढ़ाते वह जद अच्छा है जी आप बताएं कि यहां क्या जो सब्सक्राइब करते हैं यहां सबसे ज्यादा जो बंदगी है वह यहां सफाई नहीं हो पाती है कोई डिबार्टमेंट देख लो सब्सक्राइब होगा है जो आदमी 25-25 किलोमेटर से आते हैं तक्रिकारी हैं जो राजनेता हैं यहां सब्सक्राइब बताए क्या करन है यह जो वाने लिए जो यादिकारी है जो जटने भी है जो लोकल मानते हैं उसके उसके इसके दवाव के बजह सिर्दा काम हो रहा है कोई विकास नहीं हो रहा ओए बड़ा मुद्दार होता है क्या ठाने जो है हैं उनके सामने से डंपर निकल के जाते हैं लेकिन को यह कार रवाई नहीं होती है कि क्या होता है नित्वाव है यह तो और भी जो लोग मौजूद है जी आप बताएं कि किस तरीके से सरकार के द्वारा महंगाई रहात लगाए गए और अब मोबाइल माटे जा रहे हैं क्या जनता को इस तरीके से लाइनों में खड़ा करना इसक्त मैं जायज मानते हैं किसान हो तो किसान काफ से पूरते किसान है आप रहूल गांदी ने माला खेड़ा में गोशना की थी अगर मैं दस गिनूंगा और किसानों करेंद माफ हो जाएगा क्या किसानों करेंद माफ हो पाया है कोई किसान का नामा अप बाकी मैं यह कहुंगा जो अपने सापिया है एमेला साब इनने इतनों दवाव दे रहा को यहां कोई भी अपसरते ही काम करके राजी ना है करेंगो तो उसकी बहुत जल्दी बल्दी हो जाएगी और यहां मतलब कुछ दिन पहले आई अग वे साथ किलोड कि अपलब हुद पढ़ाएं द्यायेंवालो नगरपाली के लिए धीक लिए दो दोहली गांओं में साथ रुपय ना लिया आज तक दोहली में कोcyj रुपवी लगो पताए तो मैं उसको में साथ डियुक्स जो है वो क्यों नहीं हो पारा रहे है इसके कारण कोई भी तो थाना वाला तो चाहिए कुछ भी करके देंगा वह तो देंगा ते सिल्दार को ते कर रहा है कि इतना रुपर देंगा तो देंगा चाहिए पटवारी खुलना पर कीस मांग लिएगो आज विजडी भी भाग में जाओ करते हैं तो हम पैसे प्रास फर्म भी गिर जाएगो तो हम अजार विपर देह के कोई मजबूर लगवाएंगा या मतलब किसी से करवाइंगा हमारे बीजडी वार्य कोई तो अगर आप यह कह रहे हैं कि कोई सी पार्टे नहीं बहुत सारा विकास हुआ और जब से कांग्रेस आई है तो एक तो सरकारी जो मसीनरी है वह बिल्कुल जाम हो गई है जैसे जंग लग गया हो कोई काम करके इच्युक नहीं है आज मालो सदक पर रोड के लाइट बंद है तो बंदी है उगल्यओं है आटरी और विकास के मुझे पर काम करती आज इंतों को नियाए जिलाती है वहुसी बात है भारे जंग को आख् लेकिन भारती जंता पार्टी ने तुरुंट उसको निसकासित किया उसको सजद लाई है ऐसा नहीं है नहीं भारती जंता पार्टी में कई बड़े वरिष्ट नेता है जो ब्रष्टाचार के मामले में डूबे रहें और उन्होंने बाजबा ऐसी कौन सी जो गंगा जमना की पार्टी में सामिल हो जाता है वो तुरुंट पवित्र हो जाता है ऐसे क्या है बात करो तो भारते जंता पार्टी वास्ता में ही पवित्र पार्टी है क्योंकि देश की एक खंटा के लिए भारते जंता पार्टी का एहम रोल है मैं खुद रिटार्ड फोजी हो और मैं कि आज हमारी डेट इढ़ी भी हमारे जो सही जवानों वी रिए एक गंद घंद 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 में पुछ रही है और बात रही घ्रिया डावार्ट रही तो मैं तो कांगरेस को बस्ते असार पार्टी मानता हूं भात जंता पार्टी में किजी प्रकार का कोई भश्ताचार नही झाल झाल झाल